England महिलाओं ने अपने दोनों मैच जीते हैं और शानदार फॉर्म में सभी खिलाड़ी नजर आ रहे हैं। इंग्लैंड की टीम ग्रुप बी में तालिका के शीर्ष पर रखा गया है। वैसे भारतीय महिलाओं ने भी अपने दोनों मैच जीते हैं, लेकिन अपने मौजूदा नेट रन रेट इंग्लैंड से कम होने के कारण फिलहाल ग्रुप बी में दूसरे स्थान पर है। वैसे दोनों ही टीमें इस मैच को जीतकर सेमीफाइनल के लिए अपनी सीट कंफर्म करना चाहेगी। भले इस मैच में इंग्लैंड की टीम मजबूत नजर आ रही है, लेकिन भारतीय महिलाएं भी किसी से कम नहीं है। नमस्कार दोस्तों, CBTF ARNAV YouTube channel पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत है। ICC Women's T20 World Cup का 14th T20 match England और इंडिया के बीच दिनांक the 18 of February 2023 6:30 PM को Saint George's Park, Port Elizabeth पर खेला जाने वाला है। अगर इंग्लैंड पहले बल्लेबाजी करेगी तो मैदान की पिच और खिलाड़ियों के प्रदर्शन को देखते हुए सिक्स ओवर पावरप्ले में सैंतीस टू फोर्टी फोर के बीच में स्कोर इंग्लैंड की टीम बना सकती है। वहीं अगर इंडिया पहले बल्लेबाजी करेगी तो 20 ओवर पहली पारी लंबी पारी में 127 टू 163 के बीच में इंडिया स्कोर बनाएगी। आज के इस टी बीस मैच में पहली पारी के 6 ओवर पावरप्ले में रन बनेंगे, सेशन पास जाएगा, पावरप्ले सेशन पास जा सकता है। अब हम आते हैं मुद्दे की बात पर कि टुडे क्रिकेट मैच prediction, आखिर आज का मैच जीतेगा कौन? दोनों टीमों के पुराने रिकॉर्ड और आज की फार्म के अनुसार इस मैच में इंग्लैंड के 60% जीतने के चांस है, वहीं इंडिया द्वारा इस मैच में 40% जीतने की उम्मीद है। इस मैच में टॉस कौन जीतेगा? अगर आपको किसी भी तरह का कोई डाउट हो, कोई जानकारी लेनी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं। हमारी टीम आपको तुरंत रिप्लाई करेगी। हम दोनों टीमों के संभावित खेलने वाले 11 खिलाड़ियों के बारे में चर्चा कर लेते हैं। Today match prediction reports is India win the match, यह मैच जीतेगी। इंग्लैंड की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है: Danielle Wyatt, Sophia Dunkley, Alice Capsey, Nat Sciver Brunt, Heather Knight, C, Amy Jones, weak, Sophie Ecclestone, Charlotte Dean, Katherine Sciver Brunt, Sarah Glenn, Lauren Bell. India की ओर से खेलने वाले खिलाड़ियों की सूची इस प्रकार हो सकती है: Smriti Mandhana, Shafali Verma, Jemimah Rodrigues, Harmanpreet Kaur, C, Richa Ghosh, weak, Deepti Sharma, Pooja Vastrakar, Devika Vaidya, Radha Yadav, Rajeshwari Gayakwad, Renuka Thakur Singh. हमारी 100% मैच भविष्यवाणी के अनुसार इस मैच में toss prediction toss England toss जीतेगी। इस मैच में टॉस टॉस इंग्लैंड जीतेगी। Today match toss prediction is England.